यह महसी छेतर का घुमनी घाओं हैं यह वही घुमनी घाओं हैं जहां धाई भजे रात को छे महा के बच्चे आरूश के उपर भेड़िये ने हमला कर दिया यहां के लोग डरे हुए हैं आपको जानकारी के लिए बता दें आरोशी की मा आरोश को रात को धाई बजे छट के उपर लेकर सो रही थी और बारिश जैसे हुई वो नीचे आ गई और नीचे बरांदे में तख़त के उपर बैठी हुई बच्चे को दूद पिला रही थी उसी वक्त दबे पाउं भेडिये ने आकर अटेक कर दिया हमला कर दिया आरोश गंभीर रूप से घायल है बहराईच के मेडिकल कालेज हास्पिटल में उसका इलाज चल रहा है यहां का माहौल यह है कि लोग डरे हुए हैं भाईभीत हैं हम एक एक करके बात करेंगे और जानेंगे क्योंकि अभी बीते 20-25 दिनों से यहां पर कोई घटनाएं नहीं होई थी लोग बिलकुल इत्मिनान में हो गए थे कि अब घटनाएं नहीं हो गई अब जब घटना हो गई है तो हम बात करेंगे किस तरह का माहौल है क्या नम है आपका नीरच सुकला नीरच जी कौन सा घर है अपका घर हमारा इस घर के उसपार है यह आप ही के गाउं में यहां घटनाएं गाउं में रात में भेडिये ने बहुत ज्यादा आतंग फैलाया 10-15 दिन हम लोग दविप पड़े थे कि नहीं हो रहा है सकांड इसके बाद एकदम से कल हासा हुआ तो बहुत लोग डरे हुए हैं और बहुत ही ज्यादा डरे हुए हैं तो कैसे अब आप लोग बचाओ कर रहे हैं अब हम लोग डंडा लाठी लेके और गाउं में पहरा कर के बचाओ कर रहे हैं लेकिन आप लोग के माध्यम से कुछ सरकार से भी चाहिए कि हां यहां पर पहरेदार बढ़ाये जाएं और जैसा कि भेडिया एकदम से 10-15 दिन रुकने के बाद में फिर से कर रहा है तो इसका मतलब पूरे गाउं में दहसत है बहुत लोग डरे होगी या नहीं होगी तो लाइट नहीं रहती है वैसे तो लाइट रहती तो कोई दिक्कर नहीं है यहां से 6 किलो मीटर की दूरी पर हाईवे स्टार्ट हो जाता है बहराई सीतापूर हाईवे चलारी घाड़ 6 किलो मीटर के बाद से एक घनी आबादी हो जाती है यह गाउ रेते हैं और मौके की तलास करते हैं जैसे ही इनको मौका मिलता है महतारी भी और उनकी पापा भी दूरी उजय ने चिलाए रहे थे तब देखा गा तो यह घड़ना हो गई है इसके बाद क्या महौल है किस तरह का महौल है बहुत डिरे हैं सब लेके वच्चे भी अगर इसकूल एक पठो तो यह जाब भी ना और हुआ जाए में भी दिक्कत है और घरहूं से भी डिर रहा थे कि कहीं बैचान सगर लेका तो किस तरफ से यह भी बेड़िया आया होगा क्योंकि उधर भी मकान बने है रास्ता कि धर सा थे इसक्ता है जर भी यह अजल्ड़िक पर कुछ साथी और मौजूद हैं नहीं हम उनसे बी बात करेंगे आपको घर कान सा है यहां से दूर है तो बताएए घटना से क्या महौल है पूरे गाउन में घटना से लहसे यहां से फैली हुई है लाद में सब सोते नहीं जागते हैं वा आद तो और ज्याद दहसत हैं ऊहरा एक बचा उवा है आप लोग क्या मान रहें वही आदम खोर बेडिया है वही है तो साथ हो यह गाओं वाले हैं सब डरे हुए है अलग-अलग बाते कर रहे हैं लोग रातों को जाग रहे हैं मैं दिखा दूँ ये जो च्छत आप देख रहे हैं ये आरूश इसी के उपर अपनी मा के साथ सोया हुआ था और रात को जब बारी सुई तो धीरे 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 वो लोग जब नीचे आये मैं दिखा दूँ ये घर है आरोश का छे मा का जो बच्चा था ये देखिया अभी यहां पर चार पाई लगा दी गई है क्योंकि जानकारी ये भी मिल रही है कि एक बार भेडिये ने इस छत के उपर भी चड़ने का पर्यास किया बचाओ के लिए इन लोगों ने चार पाई लगा दी ताकि भेडिया ऊपर न जा पाए और जैसे ही मा उसकी नीची आई ये जो वो जगहा है वो तकहत है ये जहां पर आरोश सो अपनी मा के साथ बैठा हुआ था मा उसकी दूद पिला रही थी यही वो अस्थान है और भेडिया दबे पाउं यहां पर आता है और यह अँगी यहां पर उसका एक निशान भी दिख रहा है बेडिये का लोगोंने उसको घेर दिया है मैं केमरमेंट से कह Спँए दिखा खा दें ये वही निसान है भेडिये का जिसको आप देख रहे हैं यहीं से वो भागा है उसकी मा ने इसी तखत के ऊपर भेडिये से जद्दो जहत की है और उसके बाद भेडिया यहां से निकल गया है यहां पर एक घर की महिला मौजूद है इसी घर की हम उनसे बात करेंगे क नाम है आपका हमानाम है सुनिता जी क्या हुआ है रात को यहां पर लागत लगता है रात को क्या महौल था जब बच्चा बच्चे को उसने दबाया भेडिये ने तो किस तरह का यहां पर महौल था अब यह हम नाय जानता ने आवा तो रहा है भेडिया रात गहें आवा रहा बत्ती चली गए रहा तब आवा रहा है तो यह घर के लोग हैं यहां पर नन्यमुन्य बच्चे भी बहुत सारे हैं एक इसमें से आरूश का बड़ा भाई भी है यह पवन नाम है इसी का छोटा भा जानते हो कुछ है कहां पर मा उसको लेकर बाप के भाई को बैठी थी तो आप डर गए हो गया है रो मत चुपो कुछ नहीं होगा चुपो यह बच्चा है क्योंकि बच्चे जो होते हैं अपने भाई बहन को बहुत प्यार करते हैं और जब इस तरह के घटना हो जाए तो ड जारा हुआ है पूरी गाउं में दहिसात है तो यह तो नन्हे मुन्हे बच्चे हैं यहां पर गाउं के कुछ और लोग मौजोद हैं मुन से भी बात करेंगे आ जाई एदर क्या नाम है आपका कन्ही जी कौन सा घर है आपका तो बिलकुल पीछे आपका घर है और आगे यह भटना हुई है क्या हुआ था यहांं रात में सोये होते सारे रात में बारिस आई है एक बजिख फ़िस आई है ऑफ था जली रही है तो रात में यह स्ब लोग उपर से नीची यहां प हाँ यह ने वह कि आ नाम है तो जब उपर से आये हैं जानते हलका पुल का दिमीन आता रहता है तो दूद्ध में आरा दूद्ध पिला रही है तो पता नहीं कहां से यहां से इसके अंदर बठा हुआ था यह बाहर बठा हुआ था तो चीनअसे बेड़ी यहाँ यहां पर दाथ लगा है यहां लगा हो तरह ब्लेड निकलने लगा से रात में बुलाया गया फिर उससे इस पर गए आप्सी लेके गए अंधि से रिफर हुआ फिर जिला सब्सक्राइब क्यासब इस तरह की घटना हो गई है तो इस तरह का कि एक बार पहले भी आ चुका था हमारा मकान है यहां पीछे है इसले की जान ने सके जिना बाहर से एक बार पहले यहाद्सा हो चुगा है एक मैने पहले से चड़ गया दा उपार लेकि बचाव हो गया था हम लोग उपर लेटे हुए छत्पे तो साथियों यह आरूश का मकान है जो च्छे मा का बच्चा है वो अपनी नानी के हाँ आया हुआ था भूमने के लिए कुछ कारिकरम में और अब जब घटना हो गई है तो पूरा दहसत का माहौल है लोग दरे हुए हैं अब यह देखने वाली बात होगी हाला कि जो च्छटा बेडिया है वो वन विभाग के थर्मर रोड कैमरे में कैद भी हो चुका है अब वन विभाग उसको पकड़ने में कितनी जल्दी कामियाभी हासिल करता है पहराईच के महसी छेदर से बिन्नू बालमिकी की लोकल इक्टीन के लिए रिप्रोट